नमस्ते, मेरा नाम राजा कनौजिया है और आप मेरे YouTube channel M121GK देख रहे हैं। दोस्तों, जैसे कि आप सबको मालूम होगा कि अगर आप दिव्यांग हैं, 40% से ज़्यादा दिव्यांग हैं, तो आप सबको लिए जो भी नया कार खरीदते हैं उस पर छूट मिलता है। तो मैं एक पिछला एक वीडियो बनाया था जिसमें आप सबने बहुत सारा फ़ोन किए और हमसे राय लिए कि सर कैसे होगा, कैसे फॉर्म भरना है, कैसे छूट मिलेगा, जिसमें आप सबको छूट मिला। और भी बहुत सारे फीडबैक आपके आए, आपने क्वेश्चन किया, आपने पूछा सवाल, तो उन सभी सवालों का जवाब मैं इस वीडियो में देने वाला हूं और बहुत सारे विस्तृत रूप से मैं बताने वाला हूं कि आपको कौन-कौन सी योजनाओं का लाभ मिलेगा, क्या-क्या चीज़ का छूट मिलेगा और छूट मिलने के लिए क्या-क्या अड़चने आती है, उसके क्या उपाय हैं। अगर कोई छूट आरटीओ वाला चाहे डीटीओ वाला बात आपका नहीं सुन रहा है, कोई डीलर आपका बात नहीं सुन रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए, मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। और वीडियो शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप दिव्यांग हैं, नया कार खरीदना चाहते हैं तो आपको छूट मिलने वाला है। 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 3.5 लाख तक का छूट मिल सकता है। यह वीडियो देखिएगा तो आपको कुछ जानकारी मिलेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि जो आप नया कार खरीदते हैं, अगर दिव्यांग हैं तो कौन से दिव्यांगों को जो है सो ये सब कौन कौन से छूट मिलते हैं।
जीएसटी के साथ साथ आपको जो है छूट मिलने वाला है। टोल टैक्स छूट मिल जाएगा, रोड टैक्स छूट मिल जाएगा, रजिस्ट्रेशन चार्ज छूट मिल जाएगा। अगर गार गाड़ी का इंश्योरेंस करा रहे हैं तो इंश्योरेंस में भी पचास प्रतिशत आपको छूट मिलेगा। रजिस्ट्रेशन चार्ज सौ परसेंट छूट मिल जाएगा। बीमा करा रहा है इंश्योरेंस तो पचास परसेंट छूट मिल जाएगा। टोल टैक्स, टोल प्लाजा पर तो जो टोल देते हैं वो भी पचास परसेंट छूट मिलेगा।
क्या तो जीएसटी कितना छूट मिलता है? तो 10% जीएसटी छूट मिलता है। कोई कोई हमसे यह बोल रहा था कि 18% जीएसटी छूट मिलता है कि 10% जीएसटी छूट मिलता है। तो दोस्तों 18% जीएसटी छूट नहीं मिलता है, 10% ही जीएसटी छूट मिलता है। 18% जीएसटी छूट के लिए जो है सो कोर्ट में केस चल रहा है, जैसे डिग्री होता है कोई जो है सो सूचना आता है तो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन फिलहाल आपको 10% जीएसटी में छूट मिलेगा। ओके, और जो है सबसे ज़्यादा सवाल पूछने वाला है कि क्या भैया या सर जो है सो इस ऑल इंडिया में लागू है, मैं किसी भी स्टेट से हूँ तो ले सकता हूँ। बहुत सारे लोगों ने, मेरे मित्रों ने फ़ोन करके पूछा है कि क्या उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, दिल्ली, गुजरात, लला, उत्तराखंड, पंजाब, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, असम, त्रिपुरा, मणिपुर, महाराष्ट्र, बेंगलोर, ये सब जो है सो इसमें यह योजना का छूट मिलता है। तो दोस्तों आपको बता दूं कि यह योजना केंद्र सरकार की है और केंद्र सरकार पूरे हिंदुस्तान की सरकार होती है। और कोई भी योजना जब आता है तो पूरे हिंदुस्तान के लिए आती है। तो आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है कि यह योजना हर स्टेट में है, लागू है या नहीं लगा है। मैं आपको बता दूं कि यह पूरे देश में लागू है। आप किसी भी स्टेट से आते हैं, किसी भी शहर से आते हैं तो इस योजना का लाभ ले सकते हैं, ऑल इंडिया ओवर। चलिए अब तीन नंबर का सवाल जो है आप सबका था कि पीएच में जो डिसेबल है, किस प्रकार के डिसेबल हैं उन्हीं को छूट मिलेगा। दोस्तों आपको बता दूं कि केवल जो है सो ऑर्थोपेडिक, ऑर्थोपेडिक डिसेबल, डिसेबिलिटी है तो ही आप इसका उपयोग कर सकते हैं और इसका छूट ले सकते हैं। ऑल पीएच, ऑल कैटेगरी के पीएच के लिए केस चल रहा है और वो जैसे ही केस डिग्री हो जाएगा मैं आपको बता दूंगा, लेकिन फिलहाल ओनली ऑर्थोपेडिक डिसेबल ही इस योजना का लाभ ले सकते हैं। उसके बाद सवाल आता है कि क्या परमानेंट डिसेबल या ऑर्डिनरी डिसेबल। तो दोस्तों जो परमानेंट डिसेबल है उन्हीं को ही छूट मिलेगा, ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी डिसेबल को छूट नहीं मिलता है। उसके बाद कौन सी वेबसाइट है, कहाँ जाना होगा, कौन से फार्म भरना होगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों डॉक्यूमेंट्स में क्या लगते हैं, आपको पैन कार्ड लगता है, आधार कार्ड लगता है, यूडीआईडी कार्ड लगता है, यूनिक, यूनिक डिसेबल आईडी जो बन रहा है यूडीआईडी कार्ड वह लगता है। सेल्फ डिक्लेरेशन का एक फॉर्म आता है, सेल्फ डिक्लेरेशन का फॉर्म, फॉर्म आपको कहाँ से मिलेगा, तो मेरे टेलीग्राम जो है सो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे रखे हैं, वहाँ से जाकर मेरे टेलीग्राम को, मेरे टेली, टेली, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम का नाम है M one two one G K, search कीजिएगा तो आ जाएगा। उस टेलीग्राम पर मैं आपको डिस जो है सो सेल्फ डिक्लेरेशन का फॉर्म डाल दिया हूँ और आप वेबसाइट से भी लोड कर सकते हैं। वेबसाइट का नाम आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्लैश हो रहा है। यह सब डॉक्यूमेंट्स लगाकर आप फार्म भर सकते हैं। फार्म भरिएगा तो आपको gst concession certificate बंद कराएगा। कहाँ से? दिल्ली से बंद कराता है। जीएसटी में छूट लेना चाहते हैं तो gst concession के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना होता है। जी, जो आप देख सकते हैं ये जो वेबसाइट का लिंक है, वेबसाइट का नाम है यहाँ पर मैं दे दिया हूँ और वेबसाइट का लिंक है डिस्क्रिप्शन में भी है और मेरे यूट्यूब चैनल पर और इंस्टाग्राम पर और टेलीग्राम जो चैनल है उस पर सब कुछ दिया हुआ है। वहाँ जाइए, ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहाँ से मिल जाएगा। दोस्तों आप फॉर्म जब अप्लाई कर दीजिए कीजिएगा उस वक्त आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसके बाद फॉर्म अप्लाई होता है। आपको ईमेल से वेरीफाई, वेरीफाई करना होगा, ओटीपी से वेरीफाई करना होगा। उसके बाद आपको फॉर्म भरने का पासवर्ड आईडी मिल जाएगा, उस पासवर्ड आईडी से लॉगिन कर कर आप फॉर्म भर दीजिएगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि फॉर्म भरते समय बहुत सावधानीपूर्वक फॉर्म भरिएगा, क्योंकि एक बार गलती हो जाने के बाद इसमें कोई सुधार नहीं होता है। नोटिफिकेशन है, गजट है। अगर इसका पूरा प्रोसेस का प्रोसेस का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो टेलीग्राम मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वहां पर जाइए, जुड़ जाइए टेलीग्राम से। वहां पर मैं पूरा आपका नोटिफिकेशन कैसे फॉर्म भरना है, क्या करना है, क्या सूचना है, लेटर पूरा प्रोवाइड करवा दूंगा हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम में दोनों में। तो फॉर्म भरते समय ऑनलाइन आपको पूरी सावधानी से फॉर्म भरना है। जीमेल आईडी, Mobile number, email ID, यह सब जो है एड्रेस और वो नाम पूरे डॉक्यूमेंट्स में जो नाम है वही नाम इसमें डालिएगा, पूरे सावधानी पूर्वक भरिएगा। अगर आपको Gmail ID, mobile number, RTO का या डीलरशिप का नहीं मालूम है तो आप ऑफिस में जाकर उनके original Gmail ID, phone number ले सकते हैं ताकि कोई बाद में परेशानी ना हो। पूरे नोटिफिकेशन में स्पष्ट रूप से कह दिया गया है कि बाद में कोई सुधार नहीं होगा। gst certificate एक बार बन जाता है तो बाद में कोई सुधार नहीं होता, इसलिए आपको बहुत केयर से, बहुत सावधानीपूर्वक ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। उसके बाद gst certificate कब मिलता है, तो दोस्तों मैं आपका बता दूं कि अगर आप आज अगर gst concession certificate के लिए ऑनलाइन कर रहे हैं तो एक महीना के अंदर में आपका सर्टिफिकेट बनकर तैयार हो जाता है, आपके जीमेल पर, आपके मोबाइल पर चल आता है। उसको डाउनलोड कर कर आप प्रिंट आउट करवा कर उसको एजेंसी वाले को दे दीजिएगा, आरटीओ वाले को दे दीजिएगा, आपको छूट मिल जाएगा। उसके बाद इस पर बहुत सारे वीडियो मैं बना दिया हूँ, उसको आपको जाकर एक बार देख लीजिए, वॉच कर लीजिए। उसके बाद अगर बहुत सारे का यह क्यूरी था या पूछ रहे थे कि सर आरटीओ वाला और डीटीओ वाला या डीलरशिप जो है, डीलर जो है, एजेंसी वाले कोई रिस्पांस नहीं ले रहे हैं, उनको पता ही नहीं है कि यह छूट है। तो दोस्तों आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, उनको नोटिफिकेशन जो है उसको दिखाइए, बोले कि देखिए नोटिफिकेशन है, इसको पढ़िए समझिए, उसके बाद हमको बताइए कि छूट हमको मिलेगा या नहीं मिलेगा। अगर फिर भी नहीं मान रहे हैं तो मैं आपको FADA automobile dealer association of India से संपर्क कीजिएगा। इनका मोबाइल नंबर आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्लैश कर रहा है, और इनका जीमेल आईडी से संपर्क कर, कर लीजिएगा और इनका इन, यहाँ इनके पास अपना शिकायत दर्ज करवा दीजिएगा। और फिर भी आपको कोई परेशानी होती है तो श्री एम सुब्रमण्य सचिव, भारतीय उद्योग मंत्रालय का सचिव का मोबाइल नंबर यहाँ दे दिया हूँ, यहाँ पर उनका ईमेल आईडी दे दिया हूँ, उनसे भी संपर्क कर सकते हैं। और यह भी नहीं होता और फॉर्म भरने में कोई परेशानी होती है, फॉर्म भरने में पूछताछ के लिए, तो इसके लिए दिव्या पाटिल का मैं यहाँ पर जीमेल दे देता हूँ, इनसे दिव्या पाटिल से पूछ लीजिएगा। इनसे केवल यही बात पूछिएगा कि फॉर्म कैसे भरना है और क्या करना है। और फॉर्म भरने के लिए जो वेबसाइट है उसका लिंक भी यहाँ दे दिया हूँ, यह देख, देख सकते हैं, या इस वेबसाइट से आप फॉर्म पर जाकर फॉर्म भर लीजिएगा। और फॉर्म स्टेप बाय स्टेप कैसे भरना है इसके लिए मैं आपको एक वीडियो बना दिया हूँ, उस वीडियो को जाकर देख लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और मेरे चैनल के जो है सो प्लेलिस्ट दिव्यांग कैटेगरी के प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ बहुत सारे दिव्यांग के लिए वीडियो बनाया हूँ, उसमें यह गाड़ी के लिए ऑनलाइन स्टेप बाय स्टेप कैसे फॉर्म भरना है ऑनलाइन, ये इसका भी वीडियो बनाकर मैं जो है सो बता दूंगा। फिर भी कोई दिक्कत है, कोई सस्पेशन है, आपको कोई बात समझ में नहीं आया या हमसे पूछना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम पर जाकर वहां से पूछ सकते हैं या कमेंट में पूछ सकते हैं, या इंस्टाग्राम आईडी है जो मेरा बना है वहां पर फॉलो कर लीजिएगा और हमसे पूछ सकते हैं। मैं आपको बहुत बहुत मदद करूंगा जितना हमसे हो सके। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।